Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. आप लोगों के एग्ज़ाम चालू हैं और आपके इंग्लिश बुक Hornbill के जो प्रोज पोर्शन है उसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं उन्हें इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं। When was the link of friendship between the author and his mother snap, snapped? तो वो कब, अ, कौन सा समय आया जब ऑथर और उनके ग्रैंड मदर के बीच में जो कॉमन लिंक थी फ्रेंडशिप की वो टूट गई। When author went to university and he was given a separate room. तो ऑथर अपनी दादी माँ के साथ एक ही कमरे में रहते थे, लेकिन ऑथर जब यूनिवर्सिटी पहुँचे तो उन्हें रहने के लिए अपना एक अलग कमरा दिया गया। The common link of friendship between them snapped. हालांकि दोनों एक ही कमरे में रहते थे, बहुत ज़्यादा एक दूसरे से बातचीत नहीं होती थी, लेकिन एक, अ, फ्रेंडशिप था उनके अंदर। एक ही कमरे में रह रहे थे, एक दूसरे से अपनी, अ, बातों को शेयर करते थे। अब जब ऑथर को अपना अलग कमरा मिल गया तो उनके बीच का ये जो कॉमन सा, अ, रिलेशनशिप था वो भी टूट गया। Why was grandmother sad when author was admitted in an English school in the city? जब वो सिटी पहुँचे तो सिटी में ऑथर को एक इंग्लिश स्कूल में एडमिशन दिलाया गया, तो इससे ग्रैंडमदर को क्यों दुख हुआ? Because there were no religious teaching in city school. क्योंकि सिटी स्कूल में, अ, कोई धार्मिक बातें नहीं पढ़ाई जाती थीं। Who took the place of village dogs in the city? तो दादी माँ जब गांव में थी तो जब बच-, जब ऑथर को, जो उस समय बच्चा था, उसको लेके स्कूल जाती थी तो, अ, लौटते समय गांव के जो डॉगीज थे उनको बासी रोटियां दिया करती थी। तो जब वो शहर में आए तो इन, अ, डॉगीज की जगह किसने ले लिया? The sparrows took the place of village dogs in the city. तो, अ, सिटी में तो डॉगीज, अ, इतने थे नहीं सड़क पे घूमते हुए, तो वो क्या करती थी, बरामदे, बरामदे में रोटी के छोटे-छोटे टुकड़े करके गौरैया को खिलाया करती थी, स्पैरोज को, है ना। तो इस तरह शहर में कुत्तों की जगह गौरैयों ने ले लिया। What breakfast was given to him in the village? गांव में हमारे ऑथर को ब्रेकफास्ट में क्या दिया जाता था? A thick and stale bread with some butter and sugar spread on it. एक मोटी सी रात की बची हुई रोटी जिसके ऊपर बटर, अ, फैला दिया जाता था और थोड़ा, अ, शुगर उसके ऊपर स्प्रेड कर दिया जाता था। ये उसका नाश्ता था।
Why did grandmother keep one hand on her waist? दादी माँ चलते समय अपना एक हाथ कमर के ऊपर क्यों रखे रहती थी? The grandmother was very old and slightly bent. एक तो ग्रैंड मदर की उम्र बहुत ज़्यादा थी और वो थोड़ी सी झुक के चलती थी। So she kept her one hand on her waist to balance her stoop. तो अपने कदमों के, कदमों का संतुलन बनाए रखने के लिए अपना एक हाथ वो कमर पर रखती थी। What used to be the happiest moment of the day for the grandmother? Grandmother के लिए दिन भर का सबसे खुशनुमा क्षण क्या होता था? The happiest moment used to be when she fed the sparrows. सबसे खुशनुमा क्षण तब होता था जब वो दोपहर में गौरैयों को रोटी के टुकड़े खिलाया करती थी। How did the grandmother spend her day in the city? और सिटी में ग्रैंड मदर अपना दिन कैसे बिताती थी? By spinning the wheel, reciting her prayers. अपने प्रार्थना के बोल को गुनगुनाते हुए वो चरखे पर सूत काता करती थी और इस तरह उनका दिन बीतता था। How did the family member came to know of her death? Family member को उनकी मृत्यु का पता कैसे चला? The rosary fell from her lifeless fingers and her lips stopped moving. तो बिस्तर पर लेटे लेटे वो अपने माला के दानों को घुमा रही थी और धीरे से माला जो रोजरी थी, जो माला के जो दानों की जो माला थी, वो एकदम से उनके निर्जीव हाथों से गिर गई और उनके प्रार्थना बोलते हुए ओठ बिल्कुल खामोश हो गए। Why did the sparrows show their trib-, how did the sparrows show their tribute to the grandmother? Grandmother के प्रति अपनी श्रद्धा गौरैयों ने कैसे प्रकट की? They sat in hundreds around her body silently. जिस समय उनकी मृत्यु हुई और उनकी बॉडी रखी थी तो सैकड़ों की संख्या में गौरैया आईं और बरामदे में चारों ओर चुपचाप बैठ गईं, बिल्कुल चहचहा नहीं रही थी। When we carried her off for cremation they flew away quietly. और जब हम उनकी बॉडी को अंतिम संस्कार के लिए लेकर के गए तो वे चुपचाप वहाँ से उड़ गईं। What is a mayday call? एक मे डे कॉल का क्या मतलब है? These are radio signals for help given by aircraft और ship caught in a critical situation. Mayday call radio signals को कहा जाता है, ऐसे रेडियो सिग्नल्स जो एयरक्राफ्ट या शिप द्वारा दिए जाते हैं जब वो बड़े ही क्रिटिकल सिचुएशन में, मुसीबत में घिरे होते हैं।
हेल्प के लिए वो जो पुकार देते हैं, रेडियो सिग्नल देते हैं, उसे मेडे कॉल कहा जाता है। What were the name of the two crewman? दो जो क्रूमैन थे उनका नाम क्या था? Larry Vigil and Herb Sigler were the two crewman. जो दोनों क्रूमैन थे उनका नाम लैरी विजिल और हर्ब सिगलर था। List the steps taken by the captain to protect the ship in rough weather. जब वेदर बिल्कुल रफ हो गया था तो शिप को बचाए रखने के लिए कैप्टन ने क्या स्टेप लिया? The captain took the following steps. उन्होंने निम्न स्टेप्स लिए। He slow down the speed. सबसे पहले शिप की स्पीड उन्होंने कम की। He dropped the storm jib, storm drip jib को पानी में गहरे उतार दिया। Lashed heavy mooring rope across the stern. Stern के चारों ओर उन्होंने एक मोटी रस्सी बांधी। डबल लैस्ड एवरीथिंग, हर चीज़ को दो दो बार बांध दिया। Went through life raft drill, attached life lines, donned oil skins and life jackets. सुरक्षा के जितने तमाम उपाय थे वो सब कर लिया उन्होंने। उन्होंने रैफ्ट को व्यवस्थित करके लाइफ लाइन से अटैच कर दिया कि ज़रूरत पड़ने पर तुरंत उसकी उससे काम लिया जा सके। ऑयल स्किन और लाइफ जैकेट पहन लिया। तो लाइफ जैकेट तो आप समझते हैं, लेकिन ऑयल स्किन क्या होता है कि ये बॉडी के ऊपर एक ऐसा कवर होता है जो कि थोड़ा ऑयली होता है और समुद्री पानी का जो खारापन है, जो उसका बैड इफ़ेक्ट है, वो स्किन पर असर नहीं डाल पाता है। Who set the sail first round the world and when? Round the world किसने सबसे पहले यात्रा की थी और कब की थी? 200 years earlier Captain James Cook sailed round the world for the first time in 1776. 200 साल पहले 1776 में कैप्टन जेम्स कुक ने विश्व की जो थी समुद्री यात्रा किया था। डिस्क्राइब वेव वॉकर। तो वेव वॉकर जिस शिप से ये लोग समुद्री यात्रा करने निकले थे उस शिप का नाम वेव वॉकर था, तो उसका वर्णन कीजिए। तो Wave Walker was a 23 metre long 30 tons of wooden boat. Wave Walker 23 metre लंबा और 30 टन लकड़ी का बना हुआ एक जहाज़ था which had been professionally built and equipped with all the instrument and safety devices for long voyage. और इस शिप को प्रोफेशनली लंबे समुद्री यात्रा के लिए बनाया गया था और हर तरह के इंस्ट्रूमेंट और सुरक्षा के उपाय इसके अंदर रखे गए थे। Who was Wu Daozi? For whom did he paint his last landscape? Wu Daozi कौन थे और उन्होंने किसके लिए अपनी लास्ट लैंडस्केप पेंटिंग बनाई थी? Wu Daozi was a Chinese painter of eighth century. Wu Daozi आठवीं सदी के एक चाइनीज़ पेंटर थे। He painted the last landscape for the Tang emperor Xuanzong to decorate the wall of palace. उन्होंने अपनी जो लास्ट लैंडस्केप था उन्होंने टैंग एम्परर जुआनजोंग के लिए बनाया था उनके महल के दीवार को डेकोरेट करने के लिए। Why was the painting hidden behind a screen? Wu Daozi ने जब पेंटिंग बना लिया तो एक स्क्रीन के पीछे उसको छुपा करके रख दिया था। ऐसा क्यों किया था? The painting was hidden behind a screen so that only the emperor could see it. तो वू डाउजी चाहते थे कि इस पेंटिंग को सबसे पहले केवल एम्परर ही देखें, इसलिए उन्होंने पेंटिंग बना करके एक स्क्रीन के पीछे, एक पर्दे के पीछे छुपा दिया था। What did the path does the Chinese painter create for the eyes of viewer? जो चाइनीज़ पेंटर होते हैं वो दर्शकों की आँखों के लिए एक किस पथ का निर्माण करते हैं? The Chinese painter creates a path for the eyes of the viewer to travel up and down then back again in a leisurely moment. तो चाइनीज़ पेंटर एक इमेजिनरी पेंटिंग बनाते हैं और जो दर्शक हैं उनके आँखों के लिए एक ऐसे रास्ते का निर्माण करते हैं, मानसिक जो होता है कि उस पर चल करके व्यूअर ऊपर जाए, नीचे जाए और फिर वापस अपने सामान्य गति के साथ अपनी जगह पर वापस आ जाए। कहने का मतलब कि काल्पनिक दुनिया में जाए और बड़े आराम से सब कुछ कल्पना करता हुआ वापस अपनी वास्तविक दुनिया में आ जाए। What did the blacksmith do to get into apprenticeship in the studio? तो जो ब्लैक स्मिथ था वो प्रशिक्षुक बनने के लिए, स्टूडियो में प्रशिक्षुक बनने के लिए क्या किया? One day he sneaked into the painter's studio.
And painted a fly on his latest panel so realistically that the painter tried to swat it. वो एक दिन चुपके से पेंटर के स्टूडियो में चला गया और उसने जो उसका जो लेटेस्ट पैनल था उसके ऊपर इतनी सूक्ष्मता से एक मक्खी बना दी कि जब पेंटर आया तो उसे लगा कि एक वास्तविक मक्खी बैठी हुई है और उसने उसको वहाँ से उड़ाने की कोशिश की। <coughs> What is yin and yang? Yin और यांग क्या है? Nature is the yin और female part, whereas the God is creator is the male part. तो नेचर जिसे इन जिस जो कि नेचर है वो फीमेल पार्ट है, जबकि गॉड जो कि क्रिएटर है ये मेल पार्ट है। The combination of the two creates the whole world, all its objects and also inhabitants. तो ये दोनों मिल करके पूरे विश्व को और उसमें उपस्थित सभी चीज़ों को, यहाँ तक कि वहाँ के रहने वालों को भी ये बनाते हैं। What according to the author is often overlooked? Author के अनुसार uh, अक्सर हमसे क्या छूट जाता है? The third element, the middle void, which is the meeting place of yin and yang, is often overlooked. तो जो थर्ड एलिमेंट है जिसे मिडिल वॉइड कहते हैं, जो कि इन और यांग का मीटिंग प्लेस है, वो हमेशा हमसे छूट जाता है, उस पर हम ध्यान नहीं दे पाते हैं। With what can the middle void is void is compared? Middle void को किस चीज़ से कंपेयर किया गया है? The middle void is compare to the yogic practice of pranayama. तो मिडिल वॉइड को प्राणायाम जैसे योगिक प्रैक्टिस से कंपेयर किया गया है। Who mooted the concept of brut art? Brut art, art के कंसेप्ट को किसने आगे बढ़ाया? A French painter Jean Dubuffet mooted the concept of brut art in 1940. 1940 में एक फ्रेंच पेंटर थे जीन डुबेट, उन्होंने ब्रूट आर्ट के कंसेप्ट को आगे बढ़ाया। In which magazine was Nek Chand's feature published? Nek Chand के फीचर को किस मैगजीन में पब्लिश किया गया? Raw Vision, UK based magazine. तो यूके का एक मैगजीन है Raw Vision, pioneer in outsider art publication. ये आउटसाइडर आर्ट्स को पब्लिश करता है। Features Nek Chand and his rock garden sculpture women by the waterfall. इसी रॉक विजन में नेक चंद के रॉक गार्डन का एक स्कल्पचर था जिसका शीर्षक था वुमेन बाय द वाटरफॉल। तो वुमेन बाय द वाटरफॉल इसको पब्लिश किया गया था।
Who was untutored genius who created a paradise? वो कौन सा अनट्यूटर्ड अप्रशिक्षित जीनियस व्यक्ति था जिसने एक स्वर्ग का निर्माण किया कला के क्षेत्र में? Nek Chand was the untutored genius who created a paradise which is known as the Rock Garden at Chandigarh. तो नेकचंद वो अप्रशिक्षित जीनियस थे जिन्होंने कला के क्षेत्र में एक स्वर्ग स्थापित किया जिसे चंडीगढ़ का रॉक गार्डन के नाम से जाना जाता है। When and where was Green Party founded? Green Party की स्थापना कब और कहाँ हुई? In 1972 the world's first nation wide Green Party was founded in New Zealand. 1972 में विश्व की प्रथम राष्ट्रव्यापी ग्रीन पार्टी की स्थापना न्यूजीलैंड में हुई। Who wrote the book The Global Economic Prospect? Global Economic Prospect किसने लिखा? Mister Lester R Brown is the writer of the Global Economic Prospect. तो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट के जो राइटर हैं वो मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन हैं। What is the concept of sustainable development? Sustainable development का कंसेप्ट क्या है, उसकी अवधारणा क्या है? Development which meets the need of the present generation without compromising the availability of future generation to meet their needs. तो एक ऐसा डेवलपमेंट जो भविष्य के जो जनरेशन है, जो भविष्य की पीढ़ी है, उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति से समझौता किए बिना वर्तमान के जनरेशन की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है, is the main concept of sustainable develop. ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट की मुख्य अवधारणा है। What question was raised in the first Brand report? First Brand report में क्या क्वेश्चन उठाया गया था? The first Brand report raised the question. तो, अ, प्रथम ब्रांड रिपोर्ट ने क्वेश्चन उठाया था, are we going to leave our successor a scorched planet of advancing desert, impoverished landscape and ailing environment? तो क्वेश्चन ये उठाया गया था कि क्या हम अपने आने वाली पीढ़ी को बढ़ते हुए रेगिस्तान से जला भुना एक ऐसा ग्रह छोड़ करके जा रहे हैं जिसके भूदृश्य पूरी तरह बर्बाद हो चुके हैं और उसका एनवायरनमेंट पूरी तरह नष्ट हो चुका है, प्रदूषित हो चुका है। ये क्वेश्चन रेज किया गया था ब्रांड रिपोर्ट में। What is the Backbone of global economic system. तो ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम का बैकबोन क्या है? The four biological system of the earth, fisheries, forest, grassland and croplands form the backbone of the global economic system. तो जो चार बायोलॉजिकल सिस्टम है पृथ्वी के, फिशरीज, फॉरेस्ट यानी जंगल, ग्रासलैंड घास के मैदान, क्रॉपलैंड फसल, तो ये चारों के चारों मिलकर के ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम के बैकबोन बनाते हैं। What was the statement of Mister Lester R Brown? Mister Lester R Brown का स्टेटमेंट क्या था? In the words of Mister Lester R Brown, we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children. तो मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन के शब्दों के अनुसार कि हमने इस पृथ्वी को अपने पूर्वजों से विरासत में नहीं पाया है, बल्कि ये हमने, ये हम, ये हमारे, हमने अपने बच्चों से उधार में लिया है। What was the best statement given by Margaret Thatcher? Margaret Thatcher के द्वारा दिया गया सबसे बढ़िया स्टेटमेंट क्या था? Each generation is there on the earth to complete its life cycle. Her generation इस धरती पर अपने जीवन चक्र को पूरा करने के लिए है। During this life span he uses the resources of earth. और अपने इस जीवन काल के दौरान वो धरती के रिसोर्सेज का यूज़ करती है। While using this resources of earth he have to take care for of the natural resources for future generation also. और जब वो इन रिसोर्सेज का यूज़ करती है तो उसे ध्यान रखना चाहिए कि भविष्य की पीढ़ी को भी इसकी आवश्यकता होगी, तो जितना वो यूज़ करे उतना ही वो उसको इम्प्लांट करने की, अगर पेड़ पौधों का फसल का यूज़ करती है तो पेड़ पौधे लगाए भी, जल का अगर यूज़ करती है तो रिसोर्सेस बनाए जो कि जल को संग्रह करें। What were the things that Professor Gaitonde noticed when train entered the British Raj territory? तो जब ट्रेन ब्रिटिश राज टेरिटरी में पहुंची तो प्रोफेसर गायतोंडे ने क्या नोटिस किया? At Sarhad station from where the British Raj territory began. तो सरहद स्टेशन जहाँ से ब्रिटिश राज टेरिटरी शुरू होती है <clears throat> An Anglo Indian in uniform checked their permit. तो एक एंग्लो इंडियन आया अपने यूनिफॉर्म में और उन्होंने इनकी परमिट को चेक किया। Every blue carriage of the train carried the letter G B M R with a small Union Jack printed on each carriage. तो हर ब्लू कलर का जो कैरियज था उस ट्रेन का, उसके ऊपर बड़े बड़े अक्षरों में जी बी एम आर लिखा था और एक छोटा सा यूनियन जैक बना हुआ था। The VT railway station, Victoria Terminus railway station was remarkably neat and clean. तो वीटी रेलवे स्टेशन अद्भुत रूप से बिल्कुल साफ और सुथरा था। Most of the railway employees were Indian, Parsis and British officers. और उन्होंने ये नोटिस किया कि अधिकतर जो रेलवे एम्प्लॉयज़ थे वो भारतीय थे, कुछ भारतीय थे, बाकी पारसीज और ब्रिटिश ऑफिसर्स थे। What was a strange reality that Professor Gaitonde saw he stepped out as he stepped out of the station? जब प्रोफेसर गायतोंडे मुंबई रेलवे स्टेशन पर पहुँचे तो और बाहर आए तो उन्हें एक विचित्र सी सत्यता का आभास हुआ। वो क्या था? As Professor Gaitonde came out of the station, he saw the building of East India headquarters in working condition. जब प्रोफेसर गायतोंडे रेलवे स्टेशन के बाहर आए तो उन्होंने देखा ईस्ट इंडिया कंपनी की बिल्डिंग है और उसका काम बड़ी तेज़ी से चल रहा है। He was shocked to see it. ये देख करके वो बिल्कुल शॉक्ड हो गए। What bitter experience did the Professor Gaitonde have at the public meeting in Azad Maidan? Azad Stadium. तो आज़ाद स्टेडियम के पब्लिक मीटिंग में प्रोफेसर गायतोंडे को एक बहुत ही बुरा अनुभव से वो एनकाउंटर हुए। वो क्या था? A man was delivering the speech from the stage. उन्होंने देखा पंडाल सजा है, स्टेज बना हुआ है, डाइस बोर्ड लगा है, वहाँ से एक व्यक्ति भाषण दे रहा है। When he saw the chair of president vacant, he occupied it swiftly. और तभी उन्होंने देखा स्टेज पर जो प्रेसिडेंट का चेयर है वो खाली पड़ा है और प्रोफेसर गायतोंडे जो यात्रा कर रहे थे उसमें वो निमंत्रित थे एक जगह लेक्चर देने के लिए, तो उनको ऐसा लगा कि ये जो प्रेसिडेंटल चेयर है जो खाली पड़ा है ये मेरे लिए ही खाली पड़ा है, तो वो जल्दी से स्टेज पे चढ़े और उस प्रेसिडेंटल चेयर पे बैठ गए। The audience began to protest. और जैसे ही वो चेयर पर बैठे सारे ऑडियंस चिल्ला चिल्ला कर इस बात का विरोध करने लगे कि उठो वहाँ से, वो चेयर खाली करो।
But when the professor began to address the public, he was physically removed from the dais. लेकिन उनकी बातों को अनसुना करके प्रोफेसर गायतोंडे जब माइक लेकर के बोलना शुरू किए, उन्हें समझाना शुरू किया, तो लोग एकदम गुस्से में आ गए और उन्हें उठा करके पंडाल से बाहर कर दिया। सो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन है, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। हर क्वेश्चन दो मार्क्स का रहता है इसमें। Okay, thank you students, thanks for watching the video.